फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon In Hindi में। तो आज की इस वीडियो में हम सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए एक judgement के बारे में बात करेंगे, जो कि IPC की सेक्शन 498A, 406 और 323 IPC को लेकर आया है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि 498A, 406, 323 IPC का झूठा केस पति के लिए बहुत बड़ी मुसीबत होती है। और आज की इस वीडियो में हम पति की इस समस्या का अंत करने वाले हैं, जिसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने IPC की सेक्शन 498A, 406, 323 IPC पर रोक लगा दी है। पत्नी अपने ससुराल पक्ष यानी कि पति, उसके माता-पिता, भाई-बहन पर 498A, 406, 323 के अंतर्गत एक केस फाइल करती है और इस केस की समनिंग केवल पति को ही होती है और फिर पत्नी के द्वारा एक रिवीजन डाली जाती है, जिसमें पत्नी कहती है कि पति के माता-पिता और भाई-बहन को भी समनिंग होनी चाहिए। यहाँ पर ट्रायल कोर्ट को एक निर्देश दिया जाता है कि सभी के ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, फिर सभी को समनिंग होती है। इस केस में पत्नी के द्वारा ये आरोप लगाए जाते हैं कि पति पक्ष के द्वारा मेरे से दहेज की मांग की गई, मेरा हरेसमेंट किया है और तीन लाख रुपए की डिमांड की है, साथ में एक गाड़ी की भी डिमांड की है और इन लोगों ने मेरा स्त्री धन भी अपने पास रख लिया है और मुझे घर से बाहर निकाल दिया। तो इस तरीके के आरोप पत्नी के द्वारा पति पक्ष पर लगाए जाते हैं। अब पति पक्ष 482 सीआरपीसी में आते हैं हाई कोर्ट। हाई कोर्ट में जब ये मामला जाता है तो इसको मेडिएशन में भेज दिया जाता है और जब मेडिएशन में कोई बात नहीं बनती तो अंत में ये मामला पहुंचता है माननीय सुप्रीम कोर्ट में। माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जब इस मामले को देखा जाता है तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा समनिंग पर रोक लगा दी जाती है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये कहा जाता है कि पति पक्ष बिना वजह से आरोप लगाए जाते हैं और 498A या 406 का आजकल बहुत ज़्यादा मिसयूज़ हो रहा है। साथ में नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी को ये आदेश दिया जाता है कि इसमें ये देखना है कि अगर केस सच्चा है तो पनिशमेंट मिलनी चाहिए, अन्यथा केस को ख़त्म कर दिया जाए। तो ये समय-समय पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा केस में गाइडलाइंस दी जाती हैं। इस judgement का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप इसे डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं।